कई महिलाओं को प्रेगनेंसी रुकने के बाद ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। अब ये कई कारणों से होती है, ऐसा एक कारण नहीं है कि सिर्फ उन्हीं कारणों से होगा जिससे कि ये प्रेगनेंसी के प्रॉब्लम्स आपको लगेंगे। वैसे तो ये प्रेगनेंसी के सिम्टम्स के तौर पे देखा जाता है, जैसे प्रेगनेंसी शुरू होती है ये सिम्टम्स दिखने शुरू हो जाते हैं। महिलाओं को कमर में और जांघों में दर्द होना, ये कमर और जांघों में दर्द जैसे ही implantation का प्रोसेस पूरा होता है वैसे ही उनके इन कमर और जांघों में दर्द शुरू हो जाता है। अब कमर में अक्सर दर्द बना रहना, वो ये क्यों होता है? अब महिला जो है पहले से उनको दुगनी तेज़ी से काफ़ी ज़्यादा एनर्जी चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि न्यूट्रिशन की ज़्यादा आवश्यकता है, और तीसरी चीज़ ये है कि पहले से ही वो कमज़ोर हैं। अब प्रेगनेंसी कंसीव होने के बाद शरीर जो है अच्छे से पोषण नहीं दे पा रही है बच्चे को, तो इस वजह से भी कमर में दर्द होगा। एक ऐसा न्यूट्रिशन जो कि शरीर पूरा नहीं कर पा रहा है वो है कैल्शियम। कैल्शियम की कमी होने लगी है। अब कैल्शियम की कमी होगी तो हड्डियों में दर्द, हड्डियों में कमजोरी होना शुरू हो जाएगा। तो आप कई बार देखती होंगी कि महिला जो है काफ़ी ज़्यादा उनके फीट्स दर्द कर रहे हैं, ज़्यादा देर तक अगर वो खड़ी रह रही हैं, ज़्यादा चल रही हैं, वॉक कर रही हैं, तो उनके फीट्स जो है वो पेन करने शुरू हो गए। ये इसलिए होता है क्योंकि कैल्शियम की कमी है और जो उनकी हड्डियां हैं वो कमज़ोर होने लगी हैं और बच्चे के लिए भी कैल्शियम की ज़रूरत पड़ रही है, जिससे कि बच्चा अवशोषित कर ले रहा है और महिला खुद के लिए नहीं बचा पा रही है उनकी बॉडी। तो इस वजह से कमर में दर्द होता है, पैरों में दर्द होता है, जांघों में दर्द होगा, यानी कि जॉइंट्स में भी कई महिलाओं को दर्द होना शुरू हो जाता है। इस कैल्शियम की कमी को पूरा कैसे किया जाएगा? तो कैल्शियम के टैबलेट्स दिए जाते हैं तीन महीने के बाद। इससे पहले आपको क्या करना है, जैसे शुरुआती दिनों से ही ये प्रॉब्लम शुरू हो रही है तो आपको करना ये है कि घर में जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, दूध हो गया, घी हो गया, दही हो गया, छाछ हो गया, पनीर हो गया, इन सभी का सेवन आपको करना स्टार्ट कर देना है। अगर अच्छा नहीं भी लगता है तो दूध अगर अच्छा लगता है तो दूध पिए, पनीर अच्छा लगता है तो पनीर की सब्जियां खाएं, छाछ पीना अच्छा लगता है तो आपको लंच के बाद छाछ पीना है, लस्सी पीना अच्छा लगता है तो लस्सी पिए। जितने भी अगर आपको जो भी अच्छा लग रहा है आप उससे इस कैल्शियम की कमी को पूरा कर सकते हैं। साथ में सुबह में जो सूर्य का किरण होता है उससे ज़रूर आप उस किरण में ज़रूर थोड़ी देर के लिए बैठें, जिससे कि हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं और आपको ओवरऑल जितना भी डैमेज है बॉडी में वो कहीं ना कहीं रिकवर होना शुरू हो जाता है। साथ में बच्चे की ग्रोथ के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है, आपके माइंड को फ्रेश करने के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है सुबह का धूप। तो ये कुछ कमियां होती हैं जिस वजह से प्रेगनेंसी में खासकर कमर में दर्द, पैरों में दर्द बना रहता है। जाते जाते इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएं। धन्यवाद।